घटाने के बारे में अभी तक जो जानते हैं उसे थोड़ा दोहराते हैं। तो यदि मैं कहूँ पाँच घटा तीन, इसका क्या अर्थ हुआ? इस पर विचार करने के दो तरीके हैं। मेरे पास पाँच हैं, मान लो पाँच बेर हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो मान लो मेरे पास पाँच बेर हैं, तो जब मैं कहूँ घटा तीन तो आप तीन कम करते हैं। जैसा मैंने कहा है कि मैं इनमें से तीन बेर कम करने वाला हूँ। इस तरह से यदि मैं एक, दो, तीन बेर कम करता हूँ, मेरे पास कितने बेर रह गए? मेरे पास यहाँ एक, दो बेर बच जाते हैं। इस तरह दो बेर रह गए। अब मैं यहाँ दूसरे तरीके पर या पाँच घटा तीन के बारे में सोच सकता हूँ। मैं इसे यहाँ करूँगा पाँच घटा तीन। ये सोचिए पाँच और तीन के बीच कितना अंतर है। तो यहाँ करते हैं, मानो मेरे पास पाँच बेर हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच। और मान लो आपके पास तीन बेर और हैं, आपके पास दूसरे रंग के तीन बेर हैं, ये हुए दूसरे रंग के तीन बेर। पाँच घटा तीन सोचने का दूसरा तरीका ये है कि मेरे पास आपसे कितने ज्यादा बेर हैं। मेरे पास एक बेर है, आपके पास एक बेर है, मेरे पास एक और बेर है, आपके पास एक और बेर है। इनके अलावा हम दोनों के पास एक एक बेर और है, लेकिन मेरे पास एक दो बेर और भी हैं जो आपके पास नहीं है। इसका मतलब मेरे पास आपसे दो बेर ज्यादा हैं। अब हम इसको संख्या रेखा पर भी देख सकते हैं। तो मैं अब एक संख्या रेखा खींचता हूं। ये है मेरी संख्या रेखा। हमने जोड़ सिखाने वाले वीडियो में इसे देखा था। इसे हम आगे भी जारी रख सकते हैं। हम शून्य से बाईं तरफ ऋणात्मक संख्याओं तक भी जा सकते हैं। इसके बारे में हम आगे जानेंगे। मैं यहाँ शून्य से शुरू करूंगा। शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच। मैं सात तक जा सकता हूं। तो यदि पांच में से तीन घटाने हैं, यानी पांच से तीन कम करने हैं, पांच घटा तीन के लिए पांच से शुरू करें। यदि पांच धन तीन करने हैं तो मैं तीन स्थान दाईं तरफ बढ़ूंगा, क्योंकि वो चीजों को बढ़ा रहा है। लेकिन मैं तीन घटा रहा हूं, मैं तीन कम करना चाहता हूं, इसलिए मैं एक, दो और तीन कम करता हूं और दो पर पहुंचता हूं, इस तरह से। अगर आप एक नए नजरिए से देखें तो मैं एक और संख्या रेखा खींचता हूं। मैं आपको दिखाना चाहता हूं, मैं यहां तीन कम करता हूं और मैं कहता हूं तीन से पांच कितने ज्यादा हैं। हालांकि ये भी वही उत्तर है, लेकिन इसे सोचने के दो अलग तरीके हैं। दोबारा एक संख्या रेखा खींचते हैं। मेरे पास है शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। यदि मुझे संख्या रेखा पर पाँच को खोजना है तो पाँच ठीक वहां पर है।
मैं इस पर एक गुलाबी वर्ग बनाऊँगा। अब तीन तीन पर पीला वर्ग बनाते हैं। तीन संख्या रेखा पर यहाँ है। इस तरह पाँच घटा तीन के बारे में सोचा है। आप पूछेंगे इसमें अंतर क्या है? अब मैं लिखता हूँ। यहाँ हम कहते हैं पाँच और तीन के बीच में अंतर क्या है? पाँच और तीन के बीच। पाँच और तीन के बीच। अंतर को पहचानने के लिए असल में आपको यह कहना है कि तीन में कितने जोड़ें ताकि पाँच तक जा सकें। इस तरह यही अंतर है जो पाँच से तीन का अंतर है। यहाँ आपको पाँच तक जाने के लिए एक और फिर दो बढ़ना होगा। इस तरह यहाँ पाँच और तीन के बीच अंतर जो यहाँ हमेशा रहा है, बिल्कुल उसी तरह दो है। बिल्कुल उसी तरह। ठीक वहाँ दो है, एक और वर्ग बनाते हैं तो ठीक यहाँ दो है। तो अब मैं स्पष्ट रूप से आपको बता देना चाहता हूँ, क्योंकि यहाँ घटाने की प्रक्रिया को देखने के दो नज़रिए हैं। आप इसे किसी भी नज़रिए से देखें, आपको उत्तर एक ही मिलेगा। अब मैं भी देख सकता हूँ, मुझे दो अलग संख्याएँ हल करने दीजिए। सात घटा चार हल करता हूँ तो मैं इसे ऐसे देखता हूँ, मान लीजिए मेरे पास सात इंच लंबी लकड़ी है। ये रही मेरी सात इंच लंबी लकड़ी, सात इंच लंबी है। यदि इस पर पैमाना रखूँ तो ये होंगे शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। इस तरह मेरे पास सात इंच लंबी लकड़ी है। फिर मैं इसमें से चार इंच काट देता हूँ। तो अब इसमें से चार इंच काट देते हैं तो एक, दो, तीन, चार, मेरे पास कितने इंच बचेंगे? मैं यहाँ इसे मिटा रहा हूँ, इस लकड़ी को काट रहा हूँ। अब चार इंच कट चुकी है। इसे दिखाने के लिए मैं इसके अंदर गहरा रंग भर देता हूँ। तो ये सब अलग हो जाएगा क्योंकि मैं इसे काट रहा हूँ। इस तरह मैं देखता हूँ कि चार इंच काटने के बाद मेरे पास कितनी लकड़ी बची है। मेरे पास एक, दो और तीन इंच लंबी लकड़ी है। इस तरह ये तीन है, इसलिए सात घटा चार बराबर है तीन। घटाने का मतलब है कम करना। मैंने लकड़ी को काटा और थोड़ी लकड़ी निकाल ली। अब मैं इसके बारे में थोड़ा अलग ढंग से सोच सकता हूँ, लेकिन आपको वही उत्तर मिलेगा। हम कहेंगे सात घटा चार। एक बार फिर मैं सात इंच लंबी लकड़ी ले सकता हूँ।
मैं यहाँ पैमाना रखूँ तो ये होती है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। एक बार फिर सात इंच लंबी लकड़ी। अब इसमें चार कम करने की बजाय मैं इसकी चार इंच की लकड़ी से तुलना करता हूँ। इस तरह मेरे पास चार इंच लंबी लकड़ी एक दूसरी लकड़ी है। ये सात है और ये चार है। आप सात घटा चार में लकड़ी को चार इंच कम करके देखें या आप सात घटा चार को सात इंच और चार इंच की लकड़ियों के बीच अंतर के रूप में देखें। दोनों में क्या अंतर है? चार इंच की लकड़ी से सात इंच पहुँचने में मुझे तीन इंच बढ़ना होगा या मुझे किसी तरह तीन इंच लकड़ी जोड़नी होगी। मतलब इस चार इंच की लकड़ी को किसी तरह तीन इंच बढ़ना होगा सात इंच का होने के लिए। इस तरह घटाने की क्रिया को समझने के लिए दो बिल्कुल एक जैसे तरीके हैं। ये हमने घटाने की क्रिया के पिछले वीडियो में देखा था, लेकिन इस वीडियो में हम थोड़ी बड़ी समस्या का सामना करेंगे। लेकिन आप देखेंगे कि संख्या रेखा उसी तरह लागू होती है जैसा कि हमने पहले सरल सवालों में किया। तो आइए करते हैं सत्रह घटा नौ। बिल्कुल पहले की तरह ही इसे भी हम दो तरीकों से हल कर सकते हैं। आराम से करने के लिए आप सत्रह चित्र बना सकते हैं। मान लो सत्रह गोले हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह और सत्रह। मैं इनमें से नौ कम कर रहा हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। मेरे पास कितने बच गए? मेरे पास हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। यानी सत्रह घटा नौ बराबर है आठ। लेकिन इस तरह करने में ज़्यादा समय लगा। यदि बड़ी संख्या हुई तो सारा समय गोले बनाने और काटने में लगेगा। इसमें कागज़ और समय नष्ट होगा और वक्त भी तो कीमती है ना। आप इसे दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। संख्या रेखा पर इसे देखना और भी आसान होगा। आइए संख्या रेखा खींचते हैं। आपको हमेशा शून्य से शुरू नहीं करना है। तो मान लो 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7। मैं जितना चाहे बाईं ओर शून्य तक जा सकता हूँ, लेकिन मैंने सत्रह से शुरू किया। मैंने सत्रह से शुरू करके इसमें से नौ कम किए, इसलिए मैं जाता हूँ एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। एक बार फिर से हमारे पास आठ रह गए हैं। अब ये मेरी समझ में आया है, थोड़ा साफ-साफ और जल्दी भी, लेकिन हर बार आप इसे नहीं करना चाहेंगे। हर समय आपको सत्रह से नौ नहीं घटाना है या सत्रह और नौ का अंतर जानकर आठ उत्तर नहीं लेना है। आप इसे मन में बैठाना और याद करना चाहेंगे कि सत्रह से नौ घटाएँ तो आठ होता है।
वैसे भी सत्रह घटा आठ क्या होगा? अच्छा तो सत्रह घटा आठ नौ होते हैं। अब ये सब कैसे समझे? क्योंकि आठ धन नौ बराबर है सत्रह। इस तरह सत्रह घटा नौ है आठ, सत्रह घटा नौ है आठ, या सत्रह घटा आठ है नौ। जब मैं सत्रह घटा आठ कहता हूँ तो ये ऐसी संख्या के बराबर होगा जिसमें यदि आठ जोड़ें तो सत्रह के बराबर होगा। अच्छा तो ये नौ होगा। जब मैं कहूँ सत्रह घटा नौ तो इसका मतलब ऐसी संख्या जिसमें अगर नौ जोड़ें तो उत्तर सत्रह होगा और वो आठ है। इस तरह से ये सभी बातें देखा जाए एक तरह से एक ही बात कहती हैं, यानी आठ धन नौ बराबर है सत्रह, या सत्रह और नौ का अंतर है आठ, या फिर सत्रह और आठ का अंतर है नौ। उम्मीद है मैं आपको चकरा नहीं रहा हूँ। ज्यादातर वे सवाल जिनमें उत्तर एक अंक में है, आपको उन्हें याद करना चाहिए, लेकिन अपने मन में संख्या रेखा की कल्पना करना अच्छा रहेगा। चलिए एक दो सवाल और करते हैं। अब एक बार हमने इन्हें याद कर लिया और मान लो कभी भूल भी गए तो संख्या रेखा पर बना लिया, इतना काफी है। मैं आपको दिखाऊँगा कि आप कितनी भी बड़ी से बड़ी संख्या वाले घटाने के सवाल हल कर सकते हैं। मान लो हम तेरह घटा पांच हल करते हैं। इस बार फिर मैं गोले या बेर नहीं बना रहा, मैं केवल संख्या रेखा खींचता हूं। बिल्कुल उसी तरह हम शुरू करते हैं। चौदह, तेरह, बारह, ग्यारह, दस, नौ, आठ, सात, छः, पाँच। आप बाईं ओर जाना शुरू करें। आप शून्य तक या शून्य से भी परे जा सकते हैं। हम इसके बारे में आगे बात करेंगे, लेकिन हम तेरह से शुरुआत करते हैं। हम तेरह से शुरू करते हैं और हम इसमें से पांच कम करते हैं। इस तरह घटाने का मतलब है कम करना, क्योंकि हम चीजें बाहर निकाल रहे हैं। एक, दो, तीन, चार, पांच और हम आठ पर पहुंचे। इस तरह तेरह घटा पांच, इसे नए रंग से करते हैं। तेरह घटा पांच बराबर है आठ। इसे सोचने का एक और तरीका है, मैं तेरह पर निशान लगाता हूं, मैं पांच पर निशान लगाता हूं। देखें संख्या रेखा पर पांच यहां है। मुझे तेरह पर जाने के लिए पांच में क्या जोड़ना है? तो देखें मुझे जाना होगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छः, सात, आठ। तेरह तक जाने के लिए मुझे पांच में आठ जोड़ना होगा। पांच धन आठ बराबर है तेरह। तो ये कहता है कि तेरह घटा पांच बराबर है आठ। ये भी कहता है कि तेरह घटा आठ बराबर है पांच।
ये सभी एक स्तर पर मुझे एक जैसा उत्तर बताते हैं, लेकिन तेरह और पाँच का अंतर आठ है, तेरह और आठ का अंतर पाँच है और पाँच धन आठ बराबर है तेरह। उम्मीद है आपने इसे समझा और यदि आपने पहले अभ्यास नहीं किया तो इसे करना अच्छा रहेगा। कोई भी छोटी संख्या लें और उसमें से एक अंक की संख्या घटाएँ। ये आपके लिए बहुत ही अच्छा अभ्यास होगा।